Unit slope graph notebook. Shagun smart geometry notebook का पेज लेआउट स्क्रीन पर दिखाया है। बाईं ओर पृष्ठ पर यूनिट स्लोप रेखाएं दर्शाई है। प्रत्येक पृष्ठ पर ग्राफ की तीन रोव्स है। प्रत्येक ग्राफ में रेखाओं का मान इज इक्वल टू तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस यूनिट है। ग्राफ की तीनों रोव्स के उपयोग से किसी त्रिभुज के तीन कोणों का मान किसी भी दो भुजाओं के मान से ज्ञात किया जाता है। दाईं ओर का पृष्ठ ज्योमेट्री के फिगर को ड्रा करने के बाद रिपोर्ट तैयार करने के लिए है। इसमें प्रॉब्लम का उद्देश्य, प्रॉब्लम हल की विधि, परिणाम और गतिविधि का निष्कर्ष लिखा जाता है। पहली दो गतिविधियां उदाहरणात्मक है। यह छात्रों को प्रॉब्लम हल करने की विधि एक्सप्लेन करने के लिए है। बाद में कुछ नए प्रॉब्लम दिए हैं जिन्हें छात्रों को प्रयोग द्वारा पूरा करना आवश्यक है। प्रवीणता प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए गतिविधियों का सफल समापन आवश्यक है। उद्देश्य: त्रिभुज ए बी सी की रचना करो जिसमें दो भुजाएं अब इज इक्वल टू सात और B C is equal to आठ यूनिट्स है। बिंदु बी पर विसुअल कोण टोपोलॉजी 45 अंश से बहुत अधिक और 90 अंश से कम है। प्रश्न के हल के लिए यूनिट स्लोप ग्राफ लाइनों का उपयोग करो। बिंदु बी पर कोण ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित स्टेप्स का पालन करें। भुजा A B is equal to सात और B C is equal to आठ का चयन करें। यूनिट स्लोप ग्राफ से ए इज इक्वल टू सात और बी इज इक्वल टू आठ के साथ त्रिभुज ए बी सी की रचना करो। स्क्रीन पर दिखाए चित्र में कोण ए सी बी को मापें। यह कोण इज इक्वल टू अड़तीस अंश है। विसुअल कोण टोपोलॉजी से कोण का मान निर्धारित करने की विधि। कोण इज इक्वल टू अड़तीस, सत्रह, तिहत्तर, बासठ डिग्री यदि कोण नब्बे अंश से कम है। कोण इज इक्वल टू एक सौ बावन, एक सौ तिरसठ, एक सौ सात, एक सौ अठारह डिग्री यदि कोण नब्बे अंश से अधिक है। दी गई टोपोलॉजी से मिलान करने पर कोण थीटा इज इक्वल टू तिहत्तर अंश है। अब भुजा ए इज इक्वल टू सात, बी इज इक्वल टू आठ और कोण थीटा इज इक्वल टू तिहत्तर अंश के लिए त्रिभुज की रचना करो। त्रिभुज में सी का माप इज इक्वल टू नौ यूनिट है। त्रिभुज के अन्य कोण का मान निर्धारित करने के लिए फिर से यूनिट स्लोप ग्राफ का उपयोग करें।
भुजाओं ए और सी और बी और सी के बीच के अनुपात सात इस टू नौ और आठ इस टू नौ का उपयोग करें। यूनिट स्लोप ग्राफ में ए बी सात इस टू नौ के उपयोग से त्रिभुज एबीसी को ए इज इक्वल टू सात के साथ बी इज इक्वल टू नौ स्क्रीन पर दिखाया है। कोण को मापे इज इक्वल टू चौंतीस डिग्री है। कोण थीटा इज इक्वल टू चौंतीस, ग्यारह, उनासी, छप्पन डिग्री यदि कोण नब्बे अंश से कम है। टोपोलॉजी के मिलान से थीटा इज इक्वल टू छप्पन अंश है। अन्य भुजाओं A B is equal to आठ और B C is equal to नौ अनुपात के लिए त्रिभुज एबीसी को ए इज इक्वल टू आठ के साथ बी इज इक्वल टू नौ स्क्रीन पर दिखाया है। कोण का माप इज इक्वल टू चौंतीस डिग्री। कोण इज इक्वल टू चौंतीस, ग्यारह, उनासी, छप्पन डिग्री यदि कोण नब्बे अंश से कम है। टोपोलॉजी के मिलान से थीटा इज इक्वल टू छप्पन है। कोण करेक्शन इज इक्वल टू तिहत्तर प्लस छप्पन प्लस छप्पन इज इक्वल टू एक सौ पचासी। सही कोण थीटा का मान इज इक्वल टू तिहत्तर माइनस एक दशमलव छह सात इज इक्वल टू इकहत्तर दशमलव तीन तीन डिग्री। अंत में त्रिभुज को ए इज इक्वल टू सात, बी इज इक्वल टू आठ और उनके बीच का कोण इज इक्वल टू इकहत्तर दशमलव तीन तीन अंश से त्रिभुज की रचना चित्र में दिखाई है। युवा उद्यमियों के लिए प्रोत्साहन। उद्यमी, व्यापारी और स्कूलों के शिक्षक निम्नलिखित तरीकों से जी मेट फाउंडेशन में भागीदार बन सकते हैं। एक, कक्षा छह से बारह तक के किसी भी स्कूली छात्रों को शिक्षित करने के लिए प्रशिक्षित कर्मचारियों को ज्योमेट्री के फिगर को ड्रा करने की विधि का प्रशिक्षण। दो, जी मेट फाउंडेशन के प्रोडक्ट्स की एजेंसी या सोल डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेकर देश भर में शगुन स्मार्ट ज्योमेट्री नोटबुक की मार्केटिंग को बढ़ावा देना। तीन, जी मेट फाउंडेशन की सदस्यता लेकर बिजनेस प्रमोटर पार्टनर बनने में रुचि। सदस्यता शुल्क है स्टाफ ट्रेनर दस के और मार्केटिंग एजेंट पच्चीस के। संपर्क फोन नंबर नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच। प्रदेश के जल संकट को दूर करने के लिए राष्ट्रीय महत्व की परियोजना जैसे Jal Jeevan mission Chhattisgarh model GMAT foundation द्वारा प्रस्तावित है। इस परियोजना में समुद्री जल को नदी के उद्गम स्थल पर पाइप और पंप की सहायता से पहुंचाना होगा। मार्ग में उचित स्थान पर जलझील का निर्माण किया जाएगा। श्री राहुल जी से अनुरोध है कि वे छत्तीसगढ़ राज्य को खुशहाल बनाने और करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली प्रस्तावित योजना को प्रदेश में लागू करवाएं, जिससे लोगों को रोजगार मिल सके। कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आवश्यक है कि निकटतम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सूखाग्रस्त स्थानों में समुद्र पानी की झील निर्माण करते हुए नदी के उद्गम स्थल में भेज दिया जाए। चित्र में सी वाटर रिसाइकलिंग को दिखाया है। ईश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को नदी के उद्गम स्थल तक पंप की सहायता से पहुंचाकर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है। रास्ते में उपयुक्त ऊंचाई पर विशाल समुद्री जल झील का निर्माण करके संग्रहित पानी से नमक निकालने के संयंत्र लगाए जाएंगे। नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा। इससे नदी और जमीन के जलस्तर में किसी भी मौसम में कमी नहीं होगी। यह सोचने का विषय है कि करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजीनियरिंग परियोजना को छत्तीसगढ़ सरकार ने अभी तक क्यों नहीं लागू किया है। Shagun smart geometry exercise notebook की विशेषता। ज्योमेट्री के किसी फिगर में दो भुजाओं के बीच के कोण का मान ज्ञात करने के लिए Shagun smart geometry exercise notebook design की गई है। इसके उपयोग से स्कूली छात्रों का इंटेलिजेंस लेवल बढ़ता है। 2008 में ज्योमेट्री के नए कॉन्सेप्ट की खोज हुई, जिसके अनुसार अब किसी त्रिभुज की रचना में मात्र दो एलिमेंट ही आवश्यक है। पूर्व धारणा के अनुसार किसी त्रिभुज की रचना कम से कम तीन एलिमेंट आवश्यक थे। नए एल्गोरिथम के उपयोग को समझने और अभ्यास के लिए यह वर्कबुक तैयार की गई है। जी मेट फाउंडेशन ने इस आईपीआर का पंजीकरण करवाया है। युवा प्रगतिशील उद्यमियों से आवेदन आमंत्रित है जो देश के किसी भी भाग से नए प्रोडक्ट की मार्केटिंग में भागीदार बनने को इच्छुक है। साझेदारी शुल्क निम्नानुसार है। आपको भागीदारी के लिए निम्नलिखित फी लगेंगी। एक के बराबर एक हजार रुपये, पोजीशन एक पच्चीस के, पोजीशन दो बीस के, पोजीशन तीन पंद्रह के, पोजीशन चार दस के। धन्यवाद। संपर्क करें जीएमएट फाउंडेशन। फोन नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच, व्हाट्सएप पर नौ तीन चार शून्य दो सात शून्य आठ नौ। किसी भी ग्रेजुएट को पाँच हजार रुपये के मासिक वेतन पर Bharat jodo jobs network में मैनेजर ट्रेनी की पोस्ट पर नियुक्त किया जाता है। शुरुआत में जॉब वर्क को लेकर पाँच दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। प्रशिक्षण के बाद उम्मीदवार को स्क्रीन पर दिखाए गए विशिष्ट लक्ष्यों के लिए पंद्रह हजार रुपये के मासिक वेतन दिया जाता है।